ये आकाशवाणी है। प्रस्तुत है कार्यक्रम New India Samachar.
अमर्त्यवीर पुत्र हो दृढ़ प्रतिज्ञ सोच लो, प्रशस्त पुण्य पंथ है, बढ़े चलो बढ़े चलो। नमस्कार, मैं संतोष कुमार, वरिष्ठ सलाहकार संपादक New India Samachar, आकाशवाणी के समाचार सेवा प्रभाग के इस नए और पहले कार्यक्रम में आपका स्वागत करता हूँ। नया भारत, यह कौतूहल स्वाभाविक है कि नया भारत क्या है। आमतौर पर नए का मतलब जीवन की मूलभूत आवश्यकताओं के लिए कुछ नई चीजों को खरीदना, जैसे नए कपड़े, नया सामान, नई गाड़ी, नया मकान, नए साजो सामान, नया कंप्यूटर, नया मोबाइल आदि आदि। तो क्या ऐसा ही कुछ नए भारत का भी मतलब है? इसका जवाब है नहीं। भारत तो सदियों से विद्यमान है। एक बड़े कालखंड में विश्व गुरु की भूमिका में भारत रहा है। यही वजह है कि विदेशी आक्रांताओं ने सदैव सोने की चिड़िया कही जाने वाली भारत की संपदा को अपना निशाना बनाया, लेकिन भारत की मजबूत सभ्यता संस्कृति पर अपना प्रभाव नहीं डाल पाए। ऐसे में सवाल स्वाभाविक है कि फिर किस नए भारत की बात बार बार की जाती है। दरअसल 15 अगस्त 1947 को भारत आजाद तो हुआ, लेकिन आजादी का एहसास अंतिम छोर तक नहीं पहुंच सका था। आजादी के सड़सठ साल तक 50 फीसदी से अधिक लोगों की बैंकिंग व्यवस्था तक पहुंच भी नहीं थी। मकान हो या स्वच्छ ईंधन, इलाज तक सहज पहुंच नहीं थी। विकास की परियोजनाएं शुरू तो होती थीं, लेकिन खत्म नहीं होती थी। सरकारी खजानों पर बोझ बढ़ता जाता था। नौकरशाही भी बेपरवाह फाइलों में चीजों को उलझाए रखती थी। भारत में गरीबी हटाओ की बात तो खूब हुई, लेकिन लंबे समय तक गरीबी उन्मूलन की दिशा में कोई ठोस प्रयास नहीं हुए। परिणाम हुआ कि आधी से अधिक आबादी औपचारिक तंत्र का हिस्सा ही नहीं बन पाई। अंग्रेजी काल में विद्यमान समस्याओं को मानो नियति के भरोसे छोड़ दिया गया हो। भारत के ऐसे विपरीत माहौल में जब प्रधानमंत्री के रूप में नरेंद्र मोदी ने सत्ता संभाली तो उनके सामने सबसे बड़ी चुनौती थी, चलता है चलने दो, कुछ नहीं हो सकता, एडजस्ट कर लो, जैसी सोच में नई ऊर्जा का संचार किस तरह हो। देश की पैंसठ फीसदी आबादी पैंतीस साल से कम उम्र की है तो पचास फीसदी पच्चीस साल से कम उम्र की, जिनमें स्वाभाविक आकांक्षाएं भी हैं और राष्ट्र को प्रगति की नई ऊंचाइयों पर ले जाने का जज्बा भी। प्रधानमंत्री मोदी ने इस युवा भारत की युवा आकांक्षाओं को करीब से देखा, समझा और उनमें नई ऊर्जा का संचार पैदा करने के लिए न्यू इंडिया यानी नया भारत की आवाज बुलंद की, ताकि जिस तरह जीवन में कुछ नया मिलने पर परिवार में हर व्यक्ति का उत्साह दिखता है, ठीक उसी तरह एक सुरक्षित, समृद्ध और प्रगतिशील भारत के निर्माण के लिए कुछ नया करने का संकल्प और उत्साह पैदा हो। नए भारत के इसी संकल्प के साथ शुरू हुई भारत सरकार की पाक्षिक पत्रिका New India Samachar आजादी के अमृत महोत्सव वर्ष के इस पावन अवसर पर अपने तीसरे वर्ष में प्रवेश कर चुकी है। दो वर्ष पूर्व स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर जब हम औपचारिक रूप से पाठकों के सामने आए थे, तब यह कल्पना भी नहीं थी कि सच में कुछ जोड़े या घटाए बिना समसामयिक विषयों का अर्थ और यथार्थ को सामने लाने का यह छोटा सा प्रयास नए भारत का संकल्प बन जाएगा देश का युवा और जन जन सब इसके सारथी बन जाएंगे। इन दो वर्षों में हमने अन्नदाता किसान, सीमा की रक्षा करने वाली सेना, आम आदमी के जीवन में सुगमता, तकनीकी से क्रांतिकारी बदलाव, योग, 75 वर्ष के लिए 75 संकल्प, खेल इकोसिस्टम, महिला सुरक्षा, पर्यावरण संरक्षण, समावेशी विकास, वैक्सीन की यात्रा, दो के भारत की तस्वीर कैसी होगी, देश में बढ़ा मान, दुनिया में सम्मान, कौशल विकास, उज्ज्वला, अर्थव्यवस्था, आत्मनिर्भरता जैसे विषयों को इस पत्रिका में समेटा है। इसके अलावा समसामयिक विषयों को भी पेशेवर अंदाज में रखा गया है। यही कारण है कि केवल दो वर्ष में ही इस पत्रिका को अपार स्नेह और सराहना मिली है और राष्ट्र के प्रति कृत संकल्पित होकर New India Samachar के प्रयासों को नई पहचान दिलाई है। राष्ट्र के साथ साथ यह हम सबके लिए गौरव की बात है कि नए भारत को समर्पित प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में भारत का यह प्रयास अपने नाम के अनुरूप स्वर्णिम भारत को समर्पित है। इस पत्रिका के महत्व को समझने के लिए मैं कुछ पाठकों के पत्र सुनाना चाहूंगा। एक पाठक ने हमें लिखा था, आज के दौर में जब अधिकांश समाचार पत्र, टीवी चैनल अपनी विश्वसनीयता खोते जा रहे हैं, ऐसे समय में New India Samachar एक आशा की किरण है। यह केवल समाचार ही नहीं, बल्कि भारत सरकार की कौन सी योजना का लाभ किस तरह मिलेगा, उसकी सटीक जानकारी हमें मिल जाती है। यह प्रयास सराहनीय है। एक युवा लिखते हैं, मैं ओंकार अवधान, अब मैं सिविल सेवा परीक्षाओं की तैयारी कर रहा हूं और मैं ऐसी पत्रिका की खोज कर रहा था जो मुझे भारत के बारे में विशिष्ट और संपूर्ण समाचार दे सके। मुझे पोर्टल के जरिए इस मैगजीन का लिंक मिला और मेरी खोज की यात्रा समाप्त हो गई। यहाँ मैं भारत के बारे में हाल की सभी खबरों को निःशुल्क पढ़ सकता हूँ। रेडियो प्रसारण के इस पहले अंक में इस पत्रिका की विशेषताएं बताना भी जरूरी है। इसमें मुख्य तौर से केंद्र सरकार की सभी योजनाओं की सटीक जानकारियां उपलब्ध कराई जाती हैं। यह पाक्षिक पत्रिका हिंदी, अंग्रेजी सहित देश की तेरह भाषाओं में उपलब्ध है। अन्य क्षेत्रीय भाषाओं में गुजराती, पंजाबी, मराठी, असमिया, बांग्ला, तेलुगु, तमिल, मलयालम, कन्नड़, ओडिया और उर्दू है। इसके प्रत्येक अंक में केंद्र सरकार की योजनाओं का सटीक विवरण के साथ साथ सामाजिक योजनाओं के अच्छे परिणाम, कैबिनेट के महत्वपूर्ण निर्णय, पखवाड़े से जुड़े विषय पर आवरण कथा और केंद्र सरकार के विभिन्न कार्यक्रमों के साथ साथ भारत के बदलते स्वरूप की कहानी उदाहरणों के साथ दी जाती है। यह पत्रिका निःशुल्क देश के सभी ग्राम पंचायतों, पंचायत समितियों, जिला परिषद के कार्यालयों, विधायकों, सांसदों, पत्रकारों के साथ साथ प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करने वाले युवा कर्णधारों को उपलब्ध है। इस पत्रिका की सफलता को आप इससे आंक सकते हैं कि आज देश के प्रतिष्ठित प्रशासनिक परीक्षा की तैयारी कराने वाले संस्थान भी इस पत्रिका को अपने छात्रों को पावर पॉइंट बनाकर पढ़ाते हैं और सिविल सेवा की तैयारी के लिए New India Samachar पत्रिका उनके पाठ्यक्रम का अनिवार्य हिस्सा बन गई है। इस पाक्षिक पत्रिका की हर प्रति New India Samachar dot P I B dot G O V dot in पर उपलब्ध है। इसे प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो के वेबसाइट पर जाकर एक हाइपर लिंक के जरिए भी आप इस वेबसाइट तक पहुंच सकते हैं। डिजिटल और प्रिंट में यह पत्रिका देश ही नहीं, विदेशों में भी अपनी अलग पहचान बना चुकी है। विदेशों में भी भारतीय विदेश मंत्रालय के जरिए ये दुनिया के हर देश में पहुंच रही है। इसका ट्विटर हैंडल जो वेरीफाइड है वो N I S P I B India है, आप इस पर पहुंचकर देख सकते हैं। इसके अलावा अगर आप चाहें तो response dash N I S at P I B dot G O V dot in पर ईमेल के जरिए भी आप अपना सुझाव हमें भेज सकते हैं। आज जब हम आपसे New India Samachar के रूप में नए भारत के नए संकल्प की बात कर रहे हैं, उसी दिन संयोग से इस सपने के शिल्पकार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जन्मदिन भी है। एक युगद्रष्टा के रूप में उन्होंने नए भारत की संकल्पना की है और हमारा 16 से 30 सितंबर का नया अंक अपने आप में विशिष्ट है। यह पहला अंक है New India Samachar का जो बानवे पन्नों के एक बड़े स्वरूप में आपके सामने है। यह अंक पूरी तरह से अमृत यात्रा को समर्पित है, उस अमृत यात्रा को जिसको लेकर भारत ने एक विशाल लक्ष्य अपने सामने रखा है। इस 15 अगस्त को राष्ट्र ने अपनी स्वतंत्रता के 75 वर्ष पूर्ण किए हैं और आने वाले 25 वर्ष यानी जब दो में भारत अपनी स्वतंत्रता की सौवीं वर्षगांठ मनाएगा, तब के विकसित भारत का लक्ष्य लेकर राष्ट्र किस तरह आगे बढ़ रहा है। किसी भी राष्ट्र के लिए उसकी यात्रा में उसका आधार बहुत महत्वपूर्ण होता है, उसकी नींव का मजबूत होना बहुत जरूरी होता है। ऐसे में भारत का 75वें वर्ष से 100वें वर्ष की इस यात्रा के लिए संजोया गया सपना पूरी तरह साकार हो, इसके लिए बीते कुछ वर्षों में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में राष्ट्र ने निर्णायक फैसले लिए ताकि एक मजबूत नींव के साथ जब देश अपनी स्वतंत्रता की 100वीं वर्षगांठ मना रहा हो, तब विकासशील से विकसित देशों की कतार में खड़ा हो सके।
विकास के यज्ञ में परिश्रम की महक है, यही तो मां भारती का अनुपम श्रृंगार है। विकास के यज्ञ में परिश्रम की महक है, यही तो मां भारती का अनुपम श्रृंगार है। गरीब अमीर, गरीब अमीर बने नए हिंद की भुजाएं, गरीब अमीर बने नए हिंद की भुजाएं, बदलते भारत की यही तो पुकार है। देश पहले भी चला, देश पहले भी चला और आगे भी बढ़ा। अब न्यू इंडिया दौड़ने को बेताब है। दौड़ना ही तो न्यू इंडिया का सरोकार है।
निश्चित तौर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के दूरगामी निर्णयों से देश के विकास की धारा बदल चुकी है, जो अमृत यात्रा को आगे बढ़ाने में मददगार बन रही है, या यूं कहें कि अमृत यात्रा का आधार स्तंभ बन गई है। अगले सप्ताह हम उन आधार स्तंभों की भी चर्चा करेंगे, लेकिन यह जानना जरूरी है कि सशक्त भारत ही शांत और सुरक्षित विश्व का मार्ग प्रशस्त कर सकता है। आइए राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर की इन पंक्तियों के साथ राष्ट्र का हम वंदन करते हैं और इस यात्रा में हमारे साथ आप भी सहभागी बने। नवीन सूर्य की नई प्रभा, नमो नमो नमो, नमो स्वतंत्र भारत की ध्वजा, नमो नमो नमो।
अभी आप सुन रहे थे कार्यक्रम New India Samachar, जिसे प्रस्तुत कर रहे थे संपादक संतोष कुमार। ये कार्यक्रम आकाशवाणी के समाचार सेवा प्रभाग द्वारा प्रस्तुत किया गया। इसे आप हमारे mobile app news on AIR और हमारे YouTube channel news on AIR official पर भी सुन सकते हैं। इस कार्यक्रम के संबंध में अपनी प्रतिक्रिया आप हमें ईमेल कर सकते हैं A I R N S D talks at Gmail dot com पर। इस कार्यक्रम को फिर से सुनने के लिए लॉग ऑन करें हमारी website news on A I R dot N I C dot I N.